गाइज इनिशियली पबजी जब बंदे खेलना शुरू करते हैं ना तो मोस्टली वो लोग ऐसे मूवमेंट अपनी करते हैं। फिर वो धीरे धीरे जब खेलते जाते हैं तो वो धीरे धीरे प्रैक्टिस करते हैं तो अपनी जो प्रॉब्लम है उसको ओवरकम करते हैं ना, तो उन्हें पता चल जाता है कि वो गलती कहाँ का कर रहे हैं। फिर भी वो एक मिडिल सेगमेंट पे आके ना गलती कर देते हैं। जितने भी प्रो बंदे होते हैं वो उस चीज़ों पे ध्यान नहीं देते मूवमेंट में। तो वो चीज़ें मैं इस वीडियो में बताऊँगा, तो वीडियो के साथ बने रहना guys. Hello guys, welcome back to the new video. Guys finally हम आपके लिए ना मूवमेंट के लिए वीडियो लेके आ चुके हैं, जो कि मूवमेंट करने में बंदों को ना कहीं कहीं दिक्कत होती है। और जनरली लोग क्या होता है ना, जितने भी अच्छे और बड़े और जो प्रो प्लेयर्स होते हैं वो बेसिकली ये सब गलती करते हैं, पर ये जो छोटी चीज़ है ना इस पर कोई ध्यान नहीं देता गाइस। तो इसलिए मैं सबसे पहला बेसिक रूल आपके लिए लेके आ गया हूँ कि इम्प्रूवमेंट कैसे करेंगे अपने मूवमेंट में। और ये बेसिकली मेरा जो N2E series लॉन्च हुआ है ना उसका ये पहला एपिसोड है जिसमें हम आपको मूवमेंट को सही करना सिखाएंगे, है ना गाइस। तो वीडियो के साथ पूरी बने रहना गाइस और एक एक चीज़ सुनना, और अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना गाइस ये, because ये जो ऐसा पॉइंट है ना जिस पर कोई ध्यान नहीं देता। तो मैं चाहता हूँ ना कि आप बिल्कुल इनिशियली इंप्रूवमेंट करो, है ना, जहाँ से आप स्टार्ट करते हो एक पबजी खेलना, तो वो N2E series में मैं आपको सब एक्सप्लेन करूँगा गाइस। तो वीडियो के साथ पूरा बने रहना और इस वीडियो में आप यहाँ पे स्टार्टिंग से देखो कि मैं अपना जो मूवमेंट है वो कैसे स्टार्ट करता हूँ, ठीक है गाइस। तो वीडियो को पूरी देखना गाइस। अब गाइस देखो ये जो बॉक्सेस रखे हुए हैं इसके बीच में कितने गैप्स हैं ना। तो अगर मैं जैसे अगर जंप करना चाहता हूँ, मैं बिल्कुल परफेक्शन के साथ अभी मूवमेंट नहीं कर पा रहा है ना, तो ये सब चीज़ को ना इम्प्रूव करना है आपको। तो आपको ना इस बॉक्स पे आके ना थोड़ा सा ट्रेनिंग करना पड़ेगा गाइस, ताकि ये तो लंबा गैप है, ये इनिशियल जब आप स्टार्ट करते हो तब, फिर इसके बाद यहाँ पे आप आओगे, ये जो रॉड्स लगे हुए हैं ना इसके पास से आपको मूवमेंट करना है और ऐसे करना है गाइस। और मैं आपको एक बहुत बढ़िया ट्रिक बताने वाला हूँ जिस पे लोग ध्यान नहीं देते। देखो मेरा जो क्रॉस एयर है ना वो देखो ऊपर के साइड है ना, और ऊपर के साइड जब आप क्रॉस एयर रखते हो ना तो आपको मूवमेंट करने में दिक्कत होती है, because आप नीचे नहीं देखते हो, आप सामने फोकस करते हो, जिसके दौरान आप जब फाइट लेते हो ना तो इधर उधर लड़ जाते हो। अगर हाउस में फाइट लेते हो, है ना, बान हाउस में लेते हो या वेयर हाउस में लेते हो, तो किसी ना किसी चीज़ से टच हो जाते हो, जो कि आप पैनिक सिचुएशन में ना गलती कर देते हो, है ना। तो ये सब चीज़ को ध्यान देने के लिए ना आपको पहले इस पर मूवमेंट करना है अपना। और गाइस जब आप फाइट लेते हो ना तो उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल जो है आपका क्रॉस एयर प्ले करता है। तो आपको पता है क्या करना है, जब जैसे आप बेसिकली हाउस में हो ना तो आप पे रश हो रहा है, तो आप मतलब एकदम एनिमीज़ के सामने नहीं हो ना गाइस, तो आप मूवमेंट करते टाइम ना क्रॉस एयर को थोड़ा सा नीचे रखा करो, जो कि ना आपको पूरी अच्छे से जो व्यू एंगल है वो बने और आपकी जो मूवमेंट है वो अच्छी हो पाएगी। Because आप सामने क्रॉस एयर लग के मूवमेंट करोगे ना तो उसके लिए आपके पास बहुत एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो आप इस ट्रेनिंग में सीखोगे धीरे धीरे करके, ठीक है गाइस। तो पहले आप ये रॉड वाला ट्रिक कर लेना, जब जितना भी आपको टाइम मिले, अगर फ्री रहो तो ये करो, है ना, जितना भी आपको टाइम लगे। तो आप स्टार्ट करने से पहले मैच को ना आप कोशिश किया करो पाँच ही मिनट ऐसे मूवमेंट कर लिया करो, है ना, थोड़ी गन वन चला लिया करो, थोड़ा सा एक्सपीरियंस मिलता है गाइस, मैं लिख के दे सकता हूँ ये गाइस।
अब देखो मैं क्रॉस हेयर नीचे रख के इतनी देर से मूवमेंट कर रहा हूँ तो मेरे को बहुत कम दिक्कत हो रही है, मैं अपने अकॉर्डिंगली मूव कर रहा हूँ, है ना। वही जब क्रॉस हेयर ऊपर होता है तो मेरे को प्रॉब्लम होती है, तो इसी को आपको प्रैक्टिस करना है गाइस, ठीक है। अब बेसिकली देखो अब मैं इधर से अप एंड डाउन हो रहा हूँ तो ये बस मैं मूवमेंट को अपने चला रहा हूँ, ऐसा ना कि जंग नहीं लगने देना अपने हाथ में, अपना जो कर्सर है ना, जो भी जॉयस्टिक है उसको छोड़ना नहीं आपको, है ना। जैसे जंप लेते हो तब आप बेसिकली छोड़ सकते हो थोड़ी देर के लिए, वैसे आपको नहीं छोड़ना है। आप गाइज बात को पूरी सुनना कि जॉयस्टिक को छोड़ना नहीं, अगर मूवमेंट अच्छा रखना। देखो जॉयस्टिक का साइज़ आपका जो भी हो वो डिपेंड करता है कि आपको किस पे आपका कंट्रोल बहुत बढ़िया है ना। वो जॉयस्टिक के साइज़ के बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले अभी आप जिस जॉयस्टिक पे खेलते हो उस पर खेलो, बट आपका ना मूवमेंट जो है बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए और जो जॉयस्टिक है ना उसको बहुत कम छोड़ना गाइज, बहुत कम छोड़ना। देखो गाइज अगर आपका जॉयस्टिक ना बिल्कुल परफेक्टली मूव कर रहा है ना तो ऐसे होना चाहिए बिल्कुल, बट देखो एकदम ना देखो जब छूटता है देखो ऐसे हो जाता है, तो ये छूटने नहीं देना जॉयस्टिक को, तो बिल्कुल छोड़ना ही नहीं है। आप ये दिमाग में बैठा लो कि जॉयस्टिक आपको छोड़ना नहीं है जब तक आप जंप ना करो, जंप करके आप थोड़ा सा रेस्ट दे सकते हो। देखो गाइज अभी मैं आपको प्रिजन पे लेके आ चुका हूँ। तो देखो ये एक बड़ी सी बिल्डिंग है, ठीक है। तो इसमें अगर मान लो मैं अपने टीममेट्स के साथ हूँ या कहीं भी पोजीशन अगर होल्ड कर रहा हूँ तो अपन को ना क्या करना है, मूवमेंट पूरा करना है ना, मूवमेंट करते रहना, मतलब हाथ चलाते रहना, ताकि क्या है ना मेरा एक्सपीरियंस जो है ना वो बहुत मैच्योर हो जाएगा गाइज, मतलब आप समझ रहे हो ना, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस हो जाएगा। तो आपको ना क्या करना है, बस इसी हाउस के बारे में मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ, मैं ये बस आपको अवॉइड करने को बोल रहा हूँ कि आप होल्ड करते हो ना तो बैठे मत रहो, ऐसे अपना मूवमेंट करते रहो, चाहे कि ये हाउस हुआ या स्क्वाड हाउस हुआ या बान हाउस हुआ, जितने भी हाउसेज हैं छोटे मोटे हैं ना, वेयर हाउसेज से लेके आपको मूवमेंट करते रहना है, ताकि देखो जो एक पर्टिकुलर एरिया होता है ना, जैसे मान लो आप एरेंगल में खेलते हो तो आप बहुत मोस्टली एक जगह होती है, लाइक अगर आप जॉर्जोपुल जाते हो तो जॉर्जोपुल जाते हो, वहाँ वेयर हाउस है, कंटेनर्स हैं, तो वहाँ भी फंस जाते होगे थोड़ा बहुत लिटिल लिटिल, है ना। तो वो सबका एक्सपीरियंस आपको होना ज़रूरी है अगर आप आगे चल के कम्पिटिटिव खेलोगे। अगर आप बिल्कुल नॉर्मल गेम खेलना चाहते हो ना, लाइक आप डायमंड पे क्राउन पे खेलना चाहते हो तो नॉर्मल आप खेलो, कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आप अच्छे लेवल पे खेलना चाहते हो ना तो ये जो बेसिक पॉइंट है ना छोटे छोटे, ये बहुत डिपेंड करते हैं गाइज आप पे कि आप उस पर कैसा परफॉर्म करते हो और आप अपना मूवमेंट कैसा रखते हो गाइज। तो इसीलिए गाइज आप पूरे जितने हाउसेज हैं ना सब पे बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करो, है ना। और एक और पॉइंट है गाइज जिस पे आपको ध्यान देना पड़ेगा गाइज, जैसे आप देखो ये जो है ना, जब मैं थोड़ा सा बाहर निकलता हूँ ना तो जब अगर मेरे को लेफ्ट जाना है ना तो थोड़ा सा पीछे करके आओ जॉयस्टिक को, because क्या होता है ना कि आपके लेफ्ट में कभी कभी विंडो होती है, या विंडो कह रहा हूँ सॉरी, डोर होता है आपके बगल में, तो आपको क्या होता है ना कि तुरंत निकल के मारना होता है, फिर आपको विंडो के अंदर आना होता है। और अगर आपको पीछे वाला कर्सर नहीं करोगे ना, अगर आप पीछे नहीं करोगे, अगर आप लेफ्ट राइट थोड़ा इधर उधर मूव कर रहे हो तो क्या होगा कि आपका जो दरवाजे के जो बाहर जो भी स्पेस होती है ना तो वहाँ पे फंस जाएगा, तो आपको क्या करेगा ना बंदा इजीली नॉक कर सकता है, ठीक है गाइस। तो ये पॉइंट ध्यान में रखना। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूँ गाइस, जब आप ये मूवमेंट करते हो ना तो आपको कहीं कहीं डिफिकल्टीज फेस होगी, आप कहीं कहीं फिर भी लड़ जाओगे। तो उसके लिए गाइस आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कैमरे सेंसिटिविटी पे थोड़ा वर्क करना पड़ेगा। आप किसी की कॉपी कर लेना और उसको अपने अकॉर्डिंगली चेंज कर लेना, ठीक है गाइस। तो ये जो था मेरा एक पार्ट, ये एक बेसिक पार्ट था जो कि मूवमेंट में जो इनिशियली जो आपको चाहिए होता है कि आपको मूवमेंट कैसे करना है। इसके बाद मैं एडवांस मूवमेंट ट्रिक्स लेके आऊँगा, टिप्स जो कि आपको हेल्प करेगा कि एडवांस मूवमेंट कैसे करना है। इट्स बेसिकली लाइक रिफ्लेक्स, है ना, कि आपको रिफ्लेक्स कैसे करना है, शूट कैसे करना है। अभी इसमें शूट का कोई सीन नहीं था गाइस, बस इसमें मैंने ये बताया कि आप जब फाइट लेते हो ना तो आप जैसे कहीं ना कहीं फंस जाते हो, है ना, तो वो बेसिकली क्या होता है, आपका क्लच रोक देता है, one v two, one v one, one v one भी कभी कभी रुक जाता है, तो वो क्या करता है ना, आपको टीम, जो भी आपके टीममेट्स हैं उनको परेशानी में डाल देगा और आपकी जो स्क्वाड है वो काफ़ी जल्दी मर जाएगी, है ना गाइस। तो ये सब का आपको बेसिकली ध्यान देना है। तो ये सबसे पहला जो मेरा एपिसोड था वो यही था कि मूवमेंट को कैसे आप अपना सही करें, ठीक है गाइस। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक जरूर करना और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। और गाइस जैसे आप लाइव स्ट्रीम में मेरे को प्यार दिखाते हो गाइस, इस वीडियो को भी शेयर करके दिखाओ ताकि मुझे थोड़ी सी मोटिवेशन मिलेगी ना, तो मैं आपके लिए बिल्कुल अच्छा कंटेंट लेके आ पाऊँगा गाइस, बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट, ठीक है गाइस। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.